सबसे स्मार्ट लर्निंग चैनल ये है TRS clips हिंदी। सब्सक्राइब करो, बेल आइकॉन क्लिक करो और जल्दी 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 सीखते जाओ। सर, आपकी लाइफ स्टोरी बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है एंड I feel कि इस Podcast पे एक थीम होती है, हमारी स्पेशल फोर्सेस की थीम है। तो हम बहुत सारी मिलिट्री Podcast हमने किए, बहुत सारे मिलिट्री Podcast किए, एयरफोर्स के Podcast किए, बट जब स्पेशल फोर्सेस के Podcast हमें मिलते हैं तो अब I feel कि ऑडियंस को भी बहुत ज़्यादा मज़ा आता है। तो आपके साथ बहुत सारे एपिसोड रिकॉर्ड करने हैं, पर इस एपिसोड में हम सिर्फ आपकी आर्मी की जर्नी के बारे में, स्पेशल फोर्सेस की जर्नी के बारे में बातें करेंगे एंड ऑफ कोर्स जो मेडिकल बैकग्राउंड है आपका, we'll touch up on that also. पर आपकी कहानी की शुरुआत तो होती कहाँ से है सर?
कहानी की शुरुआत राजस्थान के गांव से होती है, और जहाँ पे मेरे पेरेंट्स खेती करते हैं। मैं गांव में पढ़ा पाँचवीं क्लास तक, और जब मैं छोटा था तो राजस्थान में आपको पता है कि सबसे ज़्यादा देश में जो फ़ौजी हैं वो राजस्थान के हैं, और उसमें भी से भी सबसे ज़्यादा जो सैनिक जिस डिस्ट्रिक्ट में है वो मेरा डिस्ट्रिक्ट है सीकर, और उसके बाजू वाला झुंझुनू। तो जितने भी जो सोल्जर्स, जो सैनिक थे, जब वो छुट्टियों से आते थे और जब हम छोटे बच्चे स्कूल में थे या पड़ोस में देखते थे कि कोई चाचा या कोई ताऊ फ़ौज से आया है, और तो हम उनके पीछे भागते थे उनकी यूनिफॉर्म देखने के लिए, फिर उनके साथ बैठते थे, फ़ौज की कहानियाँ सुनते थे। सो उस टाइम दिल दिमाग में फ़ौज का इतना बड़ा, मतलब वो कहते हैं ना कि जज्बा टाइप, एक लगाव टाइप हो गया कि कहीं बैक ऑफ द माइंड दिमाग में ये सेट हो गया कि आगे जाके फ़ौजी बनना है, फ़ौज में जाना है।
हम्म, हम्म,
और फिर जब मैं छोटा था तो उस गाँव में जो पेरेंट्स थे, जिनकी एजुकेशन थोड़ी कम थी, जो जितने किसान लोग हैं, उनको ऐसा लगता था कि डॉक्टर या इंजीनियर बन जाए तो बेटे ने मतलब छप्पर फाड़ दिया, मतलब कि आसमान की ऊंचाइयाँ छू ली हैं।
हम्म। हाँ,
तो उन्होंने कहा कि डॉक्टर या इंजीनियर बनना है। और फिर जब मैं स्कूल में पढ़ रहा था जवाहर नवोदय विद्यालय में पाटन में, फिर मेरा सिलेक्शन हुआ। हर डिस्ट्रिक्ट में आपको पता है कि एक स्कूल होता है जिसमें पूरे डिस्ट्रिक्ट से पाँचवीं क्लास में बच्चों की एग्ज़ाम लगती है और उसमें से अस्सी बच्चे सेलेक्ट होते हैं पूरे डिस्ट्रिक्ट से मेरिट के आधार पे।
जी सर।
फिर उनको सात साल आप रेजिडेंशियल स्कूल में रखते हो। भारत सरकार का हर, आज इस समय देश के हर डिस्ट्रिक्ट में एक स्कूल ऐसा है।
जी सर।
तो आपके Podcast के माध्यम से मैं ये भी बताना चाहूँगा कि गाँव में जो बच्चे हैं, जो पेरेंट्स हैं, वो अपने बच्चों को इस स्कूल का एग्ज़ाम ज़रूर दिलवाएं, क्योंकि आज पूरे हिंदुस्तान में सबसे बड़ी जो अलुमनाई है वो इसी स्कूल की है।
हम्म।
इतने आईएएस ऑफिसर हैं, इतने डॉक्टर्स हैं, इतने सेना में ऑफिसर हैं, इतने प्रोफेसर्स हैं। देश का ऐसा कोई डिपार्टमेंट नहीं है जहाँ पे सबसे ज़्यादा इनकी संख्या नहीं है, जिस स्कूल से मैं आया हूँ।
जी सर।
और उस समय वो दूसरा साल था और लकीली मेरा सिलेक्शन उसमें हो गया स्कूल में।
हम्म।
और फिर वहाँ पे जो एक गाइडेंस करते हैं, एक मोल्ड करते हैं गांव के बच्चे को धीमे धीमे उसका करियर बनाने की ओर उसको मूव करवाते हैं। तो वहाँ भी यही था कि डॉक्टर इंजीनियर, डॉक्टर इंजीनियर। और तो मेरा दिमाग में था कि फ़ौज में जाना है, तो ये ऐसे कैसे हो कि मैं डॉक्टर भी बन जाऊँ और मैं फ़ौज में भी चला जाऊँ। तो आपको पता है कि आर्मी, एयरफोर्स, नेवी का भारत की जो सशस्त्र सेना है उनका एक मेडिकल कॉलेज है और वो हिंदुस्तान का सबसे बढ़िया मेडिकल कॉलेज है, AFMC, arm forces medical college, सौ सीट हैं।
हम्म। AFMC। हम्म।
और मतलब तो किसी साथी ने बताया कि ये है, तो मैंने कहा कि कैसा दिखता है।
<laughs>
तो मेरे जो एक टीचर थे इकबाल अहमद खान, वो उन्होंने मेरे को लाके उसका प्रोस्पेक्टस दिया। तो जब मैं टेंथ में था तब से ही मैं उसको देखने लग गया था कि मैंने कहा इसी कॉलेज में जाना है, डॉक्टर तो बनना है, बनेंगे तो इसी में जाना है क्योंकि फ़ौज में जाना है, मेन मकसद तो फ़ौज में जाना है। और डॉक्टरी तो घर वालों की जो है मतलब इच्छा है, तो ये भी पूरी करनी है। और I think Mahadev ने पूरा हाथ रखा ऊपर, दोनों चीज़ें साथ में हो गई, सिलेक्शन हो गया।
दोनों चीज़ें साथ में हो गई। पर आप आप बहुत हम्बल हो सर, क्योंकि वो जो एग्ज़ाम होता है उस कॉलेज का वो बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता है। वो कहा जाता है कि दुनिया का सेकंड टफेस्ट या third toughest medical entrance examination होता है।
स्पेशल फोर्सेस से टफ कुछ नहीं है।
हम्म।
और अगर ज़िंदगी की फ़िलोसफी की बात करें तो ज़िंदगी से ज़्यादा टफ कुछ नहीं है।
हम्म।
जीना भी इतना मुश्किल होता है ना, वो हम आसान बनाते हैं, कोशिश करते रहते हैं। आ, बात रही एग्ज़ाम की, तो जो आपने बोला यही मैं सोचता था बहुत मुश्किल है।
कि एग्ज़ाम मुश्किल है, हम्म।
और सारी जनता ये बोलती थी कि इसकी क्यों दे रहा है भाई, सिर्फ सौ सीट है, उसमें से सिर्फ पचहत्तर बच्चे हैं, बॉयज़ हैं और ट्वेंटी फाइव गर्ल्स हैं, इसकी क्यों दे रहा है, बाकी की देना।
हम्म।
मैंने कहा बाकी की भी देंगे लेकिन इसकी तो देना है, सिलेक्शन इसी में चाहिए। तो ऐसे जहाँ भी ज़्यादातर नाइन्टी नाइन परसेंट लोगों ने यही बोला कि ऐसा ही होना है, ऐसा ही होना है, आ, सीट कम है औरों की दे। और तो मेरी जो दादी थी, she has a big role in my this journey. तो ऐसे ही मैं बैठ के बता रहा था कि सौ सीट है उधर और लोग बोल रहे हैं इतनी मुश्किल है। तो बोल, उसने एक चीज़ बोली, वो अभी भी याद है मेरे को। उसने कहा कि तू ये बताओ वो सौ सीट तेरे लिए है? मैंने कहा नहीं, पूरे हिंदुस्तान के लिए है। तेरे लिए कितनी है? मैंने कहा मेरे लिए तो एक है। तो तू औरों की क्यों टेंशन ले रहा है? सीट तो तू तो एक सीट के लिए एग्जाम दे रहा है ना, आप अपनी को अपनी जगह के लिए फाइट कर रहे हो और आप कह रहे हो सौ सीट है।
हम्म।
अगर एक होगी तो भी कोई कोई तो हिंदुस्तान में सिलेक्शन होगा ना उसका। अगर सिर्फ एक भी सीट रखी जाए किसी एग्जाम में तो भी इस देश में से किसी बच्चा या किसी बच्ची का तो सिलेक्शन होना ही है उसमें। तो then why you are every day talking about कि सिर्फ सौ सीट हैं, लोग बोल रहे हैं। मैंने कहा सारे लोग बोल रहे हैं। बोलते लोगों को बोलने दे, तू तेरी सीट की टेंशन ले, तू तेरी सीट निकाल, बाकी नाइन्टी नाइन बच्चे अपनी सीट निकालेंगे, तू ज़्यादा टेंशन मत ले।
हम्म। हम्म।
तो वो चीज़ मेरे दिमाग में आज भी अभी तक भी है कि जब भी कुछ भी एग्ज़ाम होता है तो आप तो अपनी जगह का लिए फाइट कर रहे हो, आप क्या पांच बच्चों के लिए एग्ज़ाम थोड़ा ना दे रहे हो, आप तो रणवीर की जगह बैठ रहे हो एग्ज़ाम देने के लिए।
हम्म। हम्म।
आप तो उसमें रणवीर का नंबर तो एक ही होगा, थर्टी फोर होगा, तो थर्टी फोर ही है नंबर, है ना?
हम्म। सो ये भी एक स्पेशल फोर्सेस माइंडसेट की एक झलक होती है कि जो जो आप जो आपका काम है उसी पर फोकस कीजिए।
या बिल्कुल बिल्कुल एब्सोल्युटली, बस उसी पे और इतना फोकस करो कि मतलब फाड़ दो उसको, मतलब उसको जला दो, राख कर दो, ख़त्म कर दो उसको।
हम्म। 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 हम्म।
There is no come back.
जी।
या तो सोचो कूदना ही नहीं उधर, अगर कूद गए हैं कम वाट में, कितनी भी कीमत क्यों नहीं चुकानी पड़े, कितने भी जो आसपास के जो रिश्ते हैं सब डिस्टर्ब हो जाएं, लोग नाराज़ हो जाएं, लेकिन जो अगर आपका टास्क अगर आपने सोच लिया करना है तो दुनिया की कायनात एक साइड में और आपका टास्क और आपका कमिटमेंट और आपका जो मिशन है वो एक तरफ। Keep hitting, keep hitting, keep hitting till ये जब टूट न जाए, ये बिखर न जाए। वो ये शायद सबसे बड़ी जो चीज़ है जो आपने अभी कहा, स्पेशल फोर्सेस का जो ये जो डीएनए है ये यही कहता है कि एक तो टीम मैनशिप, अकेला कोई कुछ नहीं है। अगर टीम है तो हम दुनिया के सबसे ताकतवर लोग हैं, हम किसी भी मिशन को पूरा करके ही छोड़ेंगे। और दूसरा है कि या तो मिशन किसी में जाएंगे नहीं, हम जाएंगे तो चाहे कोई भी कीमत क्यों नहीं चुकानी पड़े, वो मिशन पूरा होगा। अगर सामने भगवान भी आगे खड़ा हो जाए कि नहीं होने दूंगा, तो हम उसको भी गलत साबित करेंगे कि महाराज थोड़ी देर के लिए आप साइड में हो, ये हम काम करके जाएंगे, या तो हम रहेंगे नहीं इधर। मैक्सिमम क्या हो सकता है, एक आदमी की जान ही जा सकती है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं हो सकता।
हम्म।
आप मेरे से मैक्सिमम क्या ले सकते हो, क्या है मेरे पास देने को, मेरी जान है ना, बस ख़त्म। इसके आगे क्या, कुछ नहीं। जब हम वो देने को तैयार हैं, लेकिन हमें हमारा जो टास्क है उसके सामने और कुछ दिख ही नहीं रहा है, मतलब क्योंकि वो हमारा ऑनर है, वो हमारा कमिटमेंट है, वो ही हमारी इज्जत है और वो हमारा फोकस है और वो ही हमारी ट्रेनिंग है और वो ही हमारा माइंडसेट है।
हम्म। हम्म।
हम सिर्फ उसी के ऊपर फोकस किए हुए हैं, कुछ नहीं दिख रहा है। जो आग है, यहाँ की आग, पेट की आग, सिर्फ यहाँ की आग, सब मिली हुई है, मतलब कुछ नहीं दिख रहा। फिर और जब आप इस माइंडसेट में आ जाते हो तो मेरे को नहीं लगता कि कोई चीज़ मुश्किल है। हो सकता है टाइम लग जाए, थोड़ा सा गैप हो जाए, लेकिन आप पहुंच जाते हो वहाँ।
सर।